हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Test iq में। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे गुवाहाटी जोन के अंदर डीवी और मेडिकल कैसे हो रहा है। गुवाहाटी जोन में डीवी और मेडिकल सत्ताईस जून को स्टार्ट हो गया है फर्स्ट फेज़ का। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि डीवी और मेडिकल कैसे हो रहा है, किन किन स्टूडेंट को आई टेस्ट में प्रॉब्लम आ रही है, तो आई टेस्ट की वजह से कितने स्टूडेंट बाहर हो रहे हैं, हाइड्रोसील में किन किन को प्रॉब्लम आ रही है और पाइल्स में किन को प्रॉब्लम आ रही है। जितनी भी प्रॉब्लम आ रही है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। कैसा मेडिकल हो रहा है वो सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसे ही आप गुवाहाटी के अंदर वहाँ पे एंट्री करोगे, एंट्री के टाइम आपको जिस रूम में आपको बिठाया जाएगा उसमें एंट्री करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिएगा एडमिट कार्ड और एक original I D proof. Original I D proof में आप अच्छा रहेगा कि आप आधार कार्ड ही लेके जाएं, क्योंकि बाद में आपका आधार कार्ड काफ़ी बार चेक किया जाएगा। क्योंकि आधार कार्ड इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि एग्ज़ाम जिस टाइम आपने फॉर्म भरा था उस टाइम आपने आधार के नंबर डाले थे वहाँ पे, इसलिए वो आधार कार्ड ही मांग रहे हैं। दूसरा आईडी हो तो भी चलेगा, जिसका आधार कार्ड नहीं है वो अपना दूसरा ओरिजिनल आईडी लेके जा सकते हैं, लेकिन आधार कार्ड लेके जाइए तो अच्छा रहेगा। तो जैसे आपको एंट्री मिल जाएगी उसके बाद में आपको रूम में बिठा दिया जाएगा। कम से कम ऐसे चार पांच ग्रुप बना दिए जाएंगे बीस बीस कैंडिडेट के, उनको अलग ऐसे बिठा दिया जाएगा ग्रुप बना बना के। फिर वहाँ पे बिठा के डिक्लेरेशन फॉर्म भरवाया जाएगा। इस फॉर्म में ज़्यादा आपको कुछ टेंशन लेने की बात नहीं है, वो सारे आपको इंस्ट्रक्शन दे देंगे वहाँ पे बिठा के कि क्या भरना है, जैसे नाम, पता, एड्रेस और जितनी भी चीज़ें, जैसे आपको थंबनेल देना है, फिर उसके बाद में साइन कहाँ पे करने हैं, ये सारी चीज़ें आपको डिक्लेरेशन फॉर्म में भरनी है, एक फ़ोटो चिपकानी है, तो ये भी इजीली हो जाएगा। जैसे ही आप डिक्लेरेशन फॉर्म भर दोगे तो यहाँ पे ऐसे उसी रूम में पैनल बैठा है, एक साइड में जैसे इस ग्रुप के लिए आगे बैठा है और एक एक साइड इसमें बैठा है। यहाँ पे बायोमेट्रिक एक ग्रुप का चेक हो रहा है, दूसरी साइड में दूसरे ग्रुप का, यानी कि पैरेलल में दो दो तीन तीन कैंडिडेट का यहाँ पे बायोमेट्रिक साथ में चल रहा है। अब बायोमेट्रिक में किन लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कुछ लोग होते हैं तो उनके हाथ में तेल ज़्यादा लग जाता है तो उसकी वजह से बायोमेट्रिक मैच नहीं करता। तो जिन कैंडिडेट का बायोमेट्रिक मैच नहीं करता उनसे सबसे पहले तो यही करते हैं कि एक दो बार में जिनका मैच हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर वो एक बार हाथ धोने के लिए बोलते हैं। और काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनका ऐसे छोटी मोटी प्रॉब्लम की वजह से होता है तो वो मैच हो जाता है। फिर जिनका नहीं होता है उनको बिठा दिया जाता है साइड में। तो जिस कैंडिडेट से मेरी बात हुई उन्होंने बताया कि सर मेरा तो दो बार में चेक हो गया था, तो मेरे को वहाँ से डीवी के लिए भेज दिया गया था। अब उनका बाद में क्या प्रॉब्लम हुई वो उसे पता नहीं था। लेकिन जनरली ये हो रहा है कि जिसका बायोमेट्रिक मैच नहीं हो रहा है, बहुत ही एक या दो कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनका मैच नहीं होता, तो उनको फॉगिंग टेस्ट सॉरी उनको अलग टेस्ट के लिए भेज देते हैं। उनका हैंड राइटिंग चेक करते हैं और साइन, फ़ोटो, ये सब चीज़ें चेक करते हैं। फिर बायोमेट्रिक के बाद में डीवी प्रोसेस के लिए जाओगे तो सबसे पहले आपके सीबीटी के एडमिट कार्ड चेक होंगे। वहाँ पे आपने जैसे साइको एग्ज़ाम दिया है तो साइको का अलग से बायोमेट्रिक होगा, वहाँ पे आपका देखा जाएगा कि आपने साइको दिया कि नहीं दिया। वहाँ पे आपका नाम आ जाएगा कंप्यूटर पे, आप खुद देख सकते हैं वहाँ पे। तो ये सब चेक होने के बाद में आपका डीवी प्रोसेस हो जाएगा शुरू। जैसे ही आपका डीवी शुरू होता है तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट फॉर्म में लिखे हुए थे उस वो सारे आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं और ओरिजिनल लेके जाने हैं। उसके साथ में एक एक फ़ोटोकॉपी, दो फ़ोटोकॉपी लेके जाना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, और वैसे ज़रूरत एक ही फ़ोटोकॉपी की है। और उसको सेल्फ अटेस्ट करना है, लेकिन पहले नहीं करना है, वो उसी टाइम आपको कर लेना है। अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट सबके लिए सेम ही चाहिए। जैसे सबसे पहले आपका डीवी का एडमिट कार्ड बाहर ही चेक हो जाएगा, वो भी वहाँ पे साथ में चाहिए। आधार कार्ड या फिर कोई भी आईडी आपकी चलेगी। फिर बात आती है टेंथ सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ सर्टिफिकेट, और यदि आपने डिप्लोमा, बीटेक, आईटीआई जो भी कर रखा है वो आपको मार्कशीट चाहिए। यहाँ पे ओरिजिनल मार्कशीट चाहिए। जिन कैंडिडेट ने अपनी डिग्री कंप्लीट कर ली है उनको सारी मार्कशीट और उसके साथ में ओरिजिनल मार्कशीट चाहिए। यदि आपके पास सारी मार्कशीट नहीं है तो भी आपका कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यदि आप इसी साल आपने डिग्री की है और आपके पास प्रोविजनल है तो भी वहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन वहाँ पे आपको बोल देंगे कि आपको बाद में ओरिजिनल मार्कशीट जमा करानी है। तो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है। और साथ में जैसे ही आपको फॉर्म मिलेंगे वहाँ पे तो उन पे फ़ोटो चिपकाने के लिए कम से कम तीन चार फ़ोटो चाहिए, एक दो आप एक्स्ट्रा लेके जा सकते हैं। इनके बाद में जो candidate O B C, S C, S T के हैं उनको कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए। जो कैंडिडेट लोकल होते हैं, जैसे गुवाहाटी जोन में गुवाहाटी के हैं तो वहाँ पे स्टेट लेवल का चल जाता है, लेकिन वो बोलते हैं कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का ही चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि रेलवे फॉर्मेट में हो तो अच्छा रहेगा, बाकी कोई बड़ा इशू नहीं है। यदि किन्हीं कैंडिडेट का रेलवे फॉर्मेट में नहीं होता है, ऑनलाइन वाला होता है तो भी चलेगा, लेकिन अच्छा रहेगा कि यदि आप रेलवे फॉर्मेट में लेके जाएं। कास्ट सर्टिफिकेट के बाद में बात आती है ई बी सी सर्टिफिकेट की। ई बी सी सर्टिफिकेट यदि आपने फ़ी में कंसेशन लिया है तो आपको ई बी सी सर्टिफिकेट चाहिए। और कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो ई बी सी लिख देते हैं लेकिन वहाँ पे फ़ी कंसेशन नहीं लेते हैं, तो ऐसे कैंडिडेट को थोड़ी बहुत दिक्कत आती है, लेकिन वो कंसिडर कर लेते हैं। यदि आपने गलती से भर दिया है तो भी वहाँ पे आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है।
वो थोड़ा बहुत आपको रिमार्क लिख देंगे वहाँ पे, क्योंकि बाद में जब क्रॉस चेक होगा आपके सारा चीज़ या डॉक्यूमेंट मेडिकल के बाद में जब आगे वो आपके डॉक्यूमेंट भेजेंगे तब वहाँ पे आपको यदि आप में कोई प्रॉब्लम पाई जाती है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, अदरवाइज़ नहीं किया जाएगा। तो ये बहुत ही छोटी प्रॉब्लम है, कोई टेंशन की बात नहीं है। जैसे ही आपका डी we complete हो जाएगा उसके बाद में आपको मेडिकल के लिए भेजा जाएगा। मेडिकल के लिए भेजने से पहले आपको वहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट सही होने के बाद में आपको एक फॉर्म दे दिया जाएगा, उसमें आपके दो रिमार्क लिख दिए जाएंगे बॉडी के। दो बॉडी के रिमार्क वही बताने हैं आपको जो इजीली वहाँ पे दिख सके, जैसे फेस पे, किसी हाथ पे ऐसे नॉर्मल, या फिर पैर पे नीचे की साइड। ऐसा नहीं है कि बहुत पीछे अपन ने बता दिया तो ऐसे मार्क नहीं बताने आपको कि कपड़े शर्ट वर्ट उतारना पड़े। तो नॉर्मल जो बॉडी मार्क चेक होने हैं वो हो जाएंगे, और साथ में आपको चौबीस रुपये की स्लिप जो हर किसी जोन में आपको मेडिकल के लिए कटवानी है वही स्लिप यहाँ पे चाहिए। तो ये दोनों चीज़ आपको लेके जानी है मेडिकल के लिए, और वहीं वहीं आपको बता देंगे कि किस हॉस्पिटल में आपको मेडिकल के लिए जाना है। तो फिर मेडिकल में कौन कौन से टेस्ट हो रहे हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। मेडिकल टेस्ट आपके लिए बहुत ही नॉर्मल हो रहा है। यहाँ पे सिर्फ इम्पोर्टेंट बात यह है कि आ, कोई बड़ी इंजरी नहीं होनी चाहिए आपको, पहली बात तो। दूसरा, आपके आई में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। दो चीज़ें सबसे बड़ी बात है, बाकी थोड़ा बहुत चलता है क्योंकि नॉर्मल टेस्ट होता है, क्योंकि फॉर्म में भी लिखा हुआ था नॉर्मल बॉडी चेकअप, आप काम के लिए फिट होने चाहिए। अब कौन कौन से टेस्ट हो रहे हैं वो अपन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपका ब्लड ले लिया जाएगा और ब्लड के साथ में आपको शुगर टेस्ट हो जाएगा और ब्लड प्रेशर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप मेडिकल के लिए जा रहे हैं तो बिल्कुल हल, हल्का नाश्ता करके जाएं या फिर बिल्कुल भूखे पेट जाएं, क्योंकि आपका जो यूरिन टेस्ट और ब्लड का टेस्ट होगा उस टाइम आपको ज़्यादा कुछ खा के नहीं जाना है। बिल्कुल हल्का नाश्ता करके जा सकते हैं, उसमें कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, क्योंकि शुगर थोड़ा बहुत खाने के बाद में ज़्यादा आता है। जिनको शुगर की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है वो बिल्कुल खा के नहीं जाएँ और ज़्यादा पानी पी के जाएँ। उसके बाद में ब्लड प्रेशर में आपको नॉर्मल रहना है, टेंशन नहीं लेनी है। हाँ, कुछ एक कैंडिडेट ऐसे दिखे जिनका थोड़ा सा हाई गया था तो उनको वहाँ पे बिठा दिया गया, बोला काफ़ी देर बैठ जाओ और रिलैक्स करो। तब उनको चेक किया गया, तब कैसा आया, नॉर्मल आया उनके, और फिर उनको वापस वहाँ पे एक्सरसाइज करवाई और उसके बाद में वापस ब्लड प्रेशर चेक किया। उससे वो चेक करना चाहते हैं कि आप काम से पहले रिलैक्स मोड में और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज या फिर कोई काम करने के बाद में आपका प्रेशर कितना हो जाता है, कहीं लिमिट से बाहर तो नहीं जा रहा है, कहीं ब्लड प्रेशर के आप पेशेंट तो नहीं हैं, तो वो चेक करना चाहते हैं। तो यदि आप नॉर्मल कैंडिडेट हैं तो आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। फिर यूरिन टेस्ट के अंदर आपको एक बीकर दे दिया जाएगा छोटा सा, उसके आपको अपना यूरिन लेके आना है और उनको सैंपल दे देना है, तो यूरिन टेस्ट आपका हो जाएगा। फिर बाद में आपका होगा एक्सरे चेस्ट। ये ज़रूरी नहीं है ये इसी सीक्वेंस में हो, क्योंकि अलग अलग ग्रुप बना देते हैं जिसका जो टेस्ट होना है, किसी का कोई सा भी टेस्ट पहले होता है, किसी का कुछ, ये सारा पैरेलल चलता रहता है क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, तो यदि सीक्वेंस में होंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो एक्सरे की बात करते हैं तो एक्सरे आपका चेस्ट का एक्सरे लिया जाएगा, इससे आपको पता उनको पता चल जाएगा कि आपके फेफड़ों में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई इंजरी तो नहीं हो रखी है। क्योंकि यहाँ पे मेडिकल में नॉर्मल बॉडी चेकअप होता है। उसके बाद में ई सी जी, यदि आप बहुत ज़्यादा टेंशन लोगे या फिर आपको थोड़ी बहुत बी पी की प्रॉब्लम है तो आपके ई सी जी में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन आपको रिलैक्स रहना है, ई सी जी में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद में ear test, ear test normal test हो रहा है, वो ये चेक कर रहे हैं कि आपको सुनाई प्रॉपर देता है या नहीं देता है। कोई यदि आपने काफ़ी टाइम पहले ऑपरेशन हो रखा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। मेनली यहाँ पे डिपेंड करता है कि आपको सही प्रॉपर सुनना चाहिए। तो एक कान कान आपका बंद करवा देंगे और दूसरे कान से आपको सुनाया जाएगा, बताना है आपको, फिर दूसरा कान बंद कर दिया जाएगा और एक कान से सुनाया जाएगा। दोनों टेस्ट, दोनों कान आपके अच्छे से टेस्ट हो जाएंगे। उसके बाद में हम बात करते हैं आई टेस्ट की। लोको पायलट का यदि आप जॉब करना चाहते हैं तो आई आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले आपका टेस्ट होगा लेज़र सर्जरी टेस्ट। इस टेस्ट में आपकी आइज में कुछ ड्रॉप डाल दिए जाएंगे दवाई के और काफ़ी देर बैठा दिया जाएगा। उसके बाद में वो टेस्ट करेंगे। उस उसके उसके अंदर आपको थोड़ा ब्लर दिखने लगेगा। इससे यदि आपने ऑपरेशन करवा रखा है तो आपको दिक्कत हो सकती है, उनको पता चल जाएगा कि आपने लेज़र सर्जरी करवा रखी है। जो लेज़र सर्जरी करवा रखी है उनको लोको पायलट के लिए अनफिट कर रहे हैं और वो टेक्नीशियन के लिए अलाउ हो जाते हैं। यदि उनके मार्क्स अच्छे हैं तो टेक्नीशियन में अलाउ हो जाते हैं, अदरवाइज़ वो मेरिट लिस्ट में बाहर हो जाएंगे। वहाँ पे ये नहीं बोल रहे हैं कि आप अनफिट हो गए हैं, वो सिर्फ एल पी के लिए बोल रहे हैं कि आपका लेजर सर्जरी करवा रखा है तो आप अनफिट हो। फिर बात आती है नियर विजन की। नियर विजन में आपको पच्चीस सेंटीमीटर दूर से कुछ छोटे छोटे अक्षरों में लाइनें लिखी रहती हैं, तो वो आपको पढ़नी होती हैं। जिस लैंग्वेज में, जैसे गुवाहाटी है तो आप वहाँ के लोकल हो तो वहाँ की लैंग्वेज असम में होगा और हिंदी भी होगी, इंग्लिश भी होगी, जिसमें आप पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो। क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो हिंदी और इंग्लिश मेन होती है। फिर डिस्टेंस विजन में छः मीटर से आपको कुछ दिखाया जाएगा, सी दिखाया जाएगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। और कलर विजन, कलर ब्लाइंडनेस और फील्ड ऑफ विजन और ये फोगिंग टेस्ट, यहाँ पे ये गलत लिख दिया गया मैंने, फोगिंग टेस्ट होगा यहाँ पे। तो ये टेस्ट कैसे होते हैं ये हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट में आपको एक बुकलेट दी जाएगी और बुकलेट के अंदर बहुत सारे ऐसे कलर के सर्कल होंगे बड़े बड़े, वो आपको बताने होंगे कि इसमें कितने नंबर लिखे हुए हैं, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ऐसे जितने भी हैं सारे लिखे होंगे। एक से लेके नौ तक ऐसे संख्या होगी। जैसे मान लो पचहत्तर है तो इसमें सात और पाँच दोनों आ गए, फिर आपको लिख देंगे नाइन्टी थ्री, मान लो इसमें नौ आ गए, तीन, ऐसे करके सारे अक्षर एक, एक बार आपको नंबर बता देंगे कुल मिला के। वो बताने हैं कि कितने हैं, क्योंकि यहाँ पे जिसको कलर ब्लाइंडनेस है उनको ये नंबर नहीं दिखेंगे। फिर इसके बाद में आपको ये बताया जाएगा कि ये जो लाइन लिखी हुई आपको दिख रही है, ये लाइन आपको ड्रॉ करनी है। ऐसे आपको हाथ में एक पेन दे दिया जाएगा या फिर ब्रश दे दिया जाएगा, इसके ऊपर आपको घुमा के आपको बतानी है कि ये लाइन किस तरफ से जा रही है। फिर कुछ ऐसे होंगे जो ब्लैंक भी होंगे पूरे, ये भी ध्यान रखना आप, ब्लैंक होंगे उनमें कुछ नहीं लिखा है तो वो बताना है आपको कि ये ब्लैंक है। और उसके बाद में ऐसे कुछ बहुत ही लाइट के कलर होंगे जिनमें आपको ध्यान से देख के बताना है, गलती नहीं करनी है। कुछ कैंडिडेट होते हैं वो जल्दबाजी में गलती कर देते हैं, तो यहाँ पे लोको पायलट में आपको जॉब से हाथ धोना पड़ सकता है, क्योंकि जल्दबाजी में आपको सिक्स सिक्स बाई सिक्स की जगह सिक्स बाई नाइन में आप कंसिडर हो गए तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। फिर बात आती है डिस्टेंस विजन की। तो डिस्टेंस विजन के अंदर आपको सी दिखाया जाएगा, सब जगह सी ही दिखाया जा रहा है कि सी का मुंह किस तरफ खुला हुआ है। यहाँ पे दो तरीके से टेस्ट होगा। सबसे पहले आपका लाइट के अंदर होगा, जो सी आपको छः मीटर की दूरी से दिखाई जाएगी। छः मीटर दूर आपको बैठना है और वहाँ से आपको सी देखना है। और ये सिक्स सेंटीमीटर साइज़ का होगा, यानी कि सिक्स मीटर से सिक्स सेंटीमीटर की दूरी से यदि आप प्रॉपर देख पा रहे हैं तो आपकी आंखें सिक्स बाई सिक्स हैं। ये टेस्ट आप घर पे भी कर सकते हैं। और पहले ये हो जाएगा अलग अलग साइज़ के, तीन साइज़ के होंगे, वो आपको दिखाया जाएगा, लेफ़्ट राइट ऐसे बताना आपको कि इसका मुंह किस तरफ खुला हुआ है। उसके बाद में अंधेरा कर दिया जाएगा और सी के आसपास लाइट होगी, वो लाइट आपको, उससे आपको सी दिखाया जाएगा, तो आपको बताना है कि सी का मुंह किस तरफ है। ये दो तरीके से होगा। फिर होगा आपका डिस्टेंस कलर टेस्ट, वो भी नाइट विजन टेस्ट, यानी कि रूम बंद हो, मतलब रूम के अंदर लाइट आपकी पूरी क्लोज होगी, अंधेरा होगा और ऐसे एक होल से लाइट आएगी, वो लाइट आपको बतानी है कि किस कलर की लाइट है। पहले आपको ऐसे लाइट आएगी, वो काफ़ी बड़ी थिकनेस की दिखेगी, तो वो बताना है। फिर वो ऐसे आधा ढक देंगे तो बहुत ही पतली ऐसे धुंधली सी आ, आएगी, वो आपको बतानी है कि ये कौन से कलर की है। कलर चेंज करते जाएंगे और वो उसकी थिकनेस कम करते जाएंगे। इसके बाद में आपको सिग्नल दिखाए जाएंगे, रेड और ग्रीन सिग्नल होंगे, दूसरे कलर के भी हो सकते हैं। ऐसे आपको बताना है कि ये कौन से सिग्नल है, कौन सा कलर है। ये सारा जो टेस्ट होगा वो अंधेरे कमरे में होगा। इसके बाद में आपका टेस्ट होगा fogging test, field of vision test. Field of vision में सिर्फ ये सिंपली चेक करना चाहते हैं कि आपको कितने एरिया तक दिखता है। ये टेस्ट वहाँ पे हो रहा है और इस टेस्ट में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। उसके बाद में फोगिंग टेस्ट होगा। फोगिंग टेस्ट में आपको एक चश्मा दे दिया जाएगा। इस चश्मे से आपको ऐसे उसके अंदर ग्लास होंगे जिसकी वजह से आपको ब्लर दिखेगा। अब क्या दिख रहा है वो आपको बताना है। जितनी भी चीज़ें आपको दिखे वो रियल में आपको बता देनी है।
ये सब टेस्ट होने के बाद में हम बात करते हैं हाइड्रोसिल, हर्निया और पाइल्स टेस्ट। हाइड्रोसिल की बात करूँ तो यहाँ पे इन टेस्ट तीनों एक साथ होंगे। इसमें आपके कपड़े उतार दिए जाएंगे और आपको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करवाई जाएगी, उठक बैठक निकलवाई जाएगी और उसके बाद में आपका हाइड्रोसिल, हर्निया और पाइल्स टेस्ट होगा। यहाँ पे एक कैंडिडेट ऐसा था जिनका हाइड्रोसिल में प्रॉब्लम था, उनके टेस्टिस में काफ़ी सूजन थी, काफ़ी बड़े साइज़ के थे, उसकी वजह से उनको री मेडिकल के लिए बोल दिया। बोला या तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ऑपरेशन करवा लीजिए और ऐसे दवाई से ठीक होते हैं तो आप दो महीने के बाद में अपना वापस मेडिकल देने के लिए यहाँ पे आइए, और यदि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो आपको हम बाद में प्रॉपर मेडिकल की टाइम दे देंगे और साथ में आपको क्वालिफाई और डिस्क्वालीफाई बता दिया जाएगा। और पाइल्स के अंदर भी एक कैंडिडेट ऐसा था जिनको प्रॉब्लम आई थी। पाइल्स में आपको कैसे चेक करें, पहले तो एक्सरसाइज करवाई जाएगी, खांसने को बोला जाएगा और फिर घुटनों के बल ऐसे बैठ जाओ और तब आपका पाइल्स टेस्ट हो जाएगा। टच इसमें किसी भी टेस्ट में टच नहीं कर रहे हैं, दूर से देख रहे हैं, क्योंकि वो डॉक्टर दूर से देख के पता लगा सकते हैं कि आपको प्रॉब्लम है या नहीं है। तो आपको यदि सीरियस प्रॉब्लम है तो आपको प्रॉब्लम होगी, नहीं तो आप नॉर्मल कैंडिडेट हैं, फिट हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, कोई टेंशन नहीं लेनी है। तो फ्रेंड्स, ये था गुवाहाटी जोन का डीवी और मेडिकल। जितना फ्रेंड ने मुझे बताया वो मैंने सारी बातें बता दी हैं। फिर भी आपको कोई क्वारी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको हर किसी एक कैंडिडेट को जवाब दूंगा। जितना मुझे नॉलेज है वो मैं आपको बताऊंगा, जितना कैंडिडेट बता रहे हैं वो सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। और मैं आपको बता दूं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।